हेलो एवरिवन वेलकम टो माई चैनल आज की वीडियो में जो प्रोजेक्ट बनाना सिखेंगी उसका टोपिक है वॉलकनिक इरेप्शन ये एक वर्किंग मोडल है इसमें हम देखेंगे किस तरह से आप वॉलकनिक के अंदर से गरम लावा निकलता हुआ दिखा सकते हैं ये वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं प्रोजक्ट बनाने के लिए हमने जो मैटेरियल्स लिए हैं वो इस टैप से हैं एक प्लाइवूड कार्टून बॉक्स पी ओपी वार्नेश कुछ कलर्स बेकिंग सोडा सॉल्ट बोटल वाइट क्लोथ डिश्वाशिंग लिक्वीड विनेगर और फूड कलर्स सबसे पहले लिए हमने प्लाइवूड और उसके ओपर कार्टून बॉक्स के श्टी करके हाफ राउंड शेप में कट कर लेंगे अब हम एक बोटल लेंगे और उसे सेंटर में श्टी करके अच्छे से फिक्स कर लेंगे बैंबू श्टीक लेकर हम कार्ट बोर्ड पर अटेच कर लेंगे और इसी तरह बैंबू श्टीक को भी हम बोटल के चारो तरफ श्टीक कर लेंगे अब हमें एक बाउल लेंगे उसमें पियो पी और पानी को मिक्स करके उसका पेश्ट बना लेंगे पेश्ट में क्लोथ को डिप करके पेश्ट को क्लोथ पर अच्छे से लगा लेंगे क्लोथ से हम बोटल को अच्छे से कवर कर लेंगे और उसे हम माउंटेन का सेप देंगे बोटल के आपनिंग पे हम क्लोथ को कट करके वोल के उनों का होल बना लेंगे अब हम इसे सूखने के लिए रख देंगे ताकि प्योपी सूख कर हार्ड हो जाए सूखने के बाद अब हम इसके उपर कलार करना स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम माउंटेन के उपर ग्रे कलर कर लेंगे और माउंटेन के नीचे ब्राउन कलर से शेडिंग देंगे अब माउंटेन के टोप पर ब्लेक कलर से हाइलाइट कर लेंगे हमने जो क्लोथ पर होल्स बनाए थे उन्हें रेड गलर से हाइलाइट कर लेंगे अब टिशू पेपर के हेल्प से माउंटेन के आसपास पाने की लहरे बना लेंगे कलर कंप्लिट हो जाने के बाद वॉल्केनों के टोप पर वारने से कोटिंग कर लेंगे इससे वॉल्कोन के अंदर से निकलने वाला लावा इजिली फुलो होकर नीचे आ जाएगा अब हम धूब बत्ती लेकर उसे श्टेंड पर अटेच करके उसे जला लेंगे इसे हम प्रोजक्ट के पीछे से माउंटेन के अंदर रख देंगे अब जो होल्स हमने बनाए थे उसमें से निकलता हुआ दुआ हमारे प्रोजक्ट को रियलिस्टिक इफेक्ट दे रहा है लावा निकल कर बाहर आता हुआ दिखाने के लिए हम सबसे पहले बोटल में डेट चमत सॉल्ट डालेंगे उसके उपर दो चमत बेकिंग सोडा डालेंगे लावा को कलर देने के लिए हम फूड कलर का यूज कर रहे हैं सबसे पहले रेड कलर डालेंगे और उसके उपर येलो कलर डालेंगे अब थोड़ा डिश वाशिंग लिक्वीड डाल देंगे इस तरह से हमारे लावा का माटीरियल रेडी है अब जैसे ही हम वीनेगर डालेंगे वॉलकन के अंदर से निकल कर लावा बाहर आ जाएगा इस तरह से हमारा प्रोजेक्ट रेडी हो गया है और वॉलकनिक इरप्शन का प्रोजेक्ट बहुती रियलिस्टिक और अमेजिंग लग रहा है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो से लेके आता रहता हूँ फिर विलूँगा अगले वीडियो में